आप देख रहे हैं भारत की रस्तार 24 हापुर जनपद में आज राष्ट्रिय सैनिक संस्था द्वारा आयोजित राष्ट्रिय एकी करन एवं चरित्र निर्मान दिवसकार्यक्रम में शिर्कत करने उत्तराखंड के राजपाल रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल गुर्मीद सिंग पहुँचे यहां पहुँचने पर उन्हें उत्तर प्रदेश पुलिस के जवानों ने गार्ड ओफ ओनर दिया और उसके बाद राजपाल ने मंच पर दीप प्रजवलित किया जिसके बाद उत्तराखंड के राजपाल रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल गुर्मीद सिंग ने हापुर जनपद के रहने राखंड के राजपाल के रूप में यहां आने का मौका प्राप्त हुआ है इस सैनिक संस्था में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो दूसरों की सेवा करने के लिए सदैव ततपर रहते हैं उनमें से एक नाम राजन छिपबर जी का है जो आंधर प्रदेश सरकार में मुख्य सला के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं तो मेरी सभी लोगों से अपील है कि एक दूसरे की मदद हमेशा करते रहना चाहिए साथ ही कोरोना महमारी से चीन का जहां बुरा हाल है तो हम सभी लोगों का भी दायत्व बनता है मुझे ये विरांगना मा दुर्गा जैसी देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने कहा है कि हमें भारत को विक्सत देश बनाना है और भारत को विश्व गुरु बनना है और साथ ही हमें गुलामी मानसिक्ता को भी खत्म करना है शिव कुमार रावत की रिपोर्ट और जो एक नेशनल रेजिलियन्स से हमने पोविज का वुकाबला किया तो अपने आप में अलग नाले की निये लड़ाई है कि खत्म नहीं हुई है जो हम देखते हैं चाहिना और पाखी जिसकों हम बड़े बड़े देश मांचे वह आज भी इस चैलेंच से जूज रही है तो गुराना कहानी है जो अपने कहते हैं कि साब्दान हटी दुर्गटना भुटी हमको हर वक्त इस सुनौती के उपर में साब्दान रहना यह बहुत जुरूरी है कि हम अपने स्वास्त का प्षाल रही है कि दाखी दे जो हमें कोविट महामारी में सीथी जहने को तो हुँ सिंपल है लेकिन हम की सिंप्रिसिटी में एक विशालता बती हुई है अब तक ना तो उनके पार्थिव शरीर आया ना उसकी डिटेल आया पहुत कायव करना है आपको इसलिए जो संस्ता है यह तो संस्ता है इसके आज के दिन में 26 स्टेट के अंदर में 93,000 मेंबर्स है कितने हैं अबी समय ने करवट लिया अभी महाकार महा देख ने करवट लिया अभी विश्व की जो स्कति है उसमे भारत ने जो करवट लिया है हमारा रिस्तव बदल लिया है आपने सुना होगा 15 गर्ष को मानिया बढ़ाना प्रिजी ने का एक सो तीज करोड बाजयों से पांक प्रिण का जो शिक्यों हिए उनने कहा कि भारत को विश्व कर दो बढ़ना है उन्होंने कहा कि भारत को विष्ट गुलू बनना है। उन्होंने कहा कि भारत को एक बनना है। उन्होंने कहा कि भारत को भुलादी की मांसिक्ता से निकलना है। उन्होंने कहा कि हमको अपने जरूर अपने हैरेकेज को पहिचानना है।